दोस्तों, अगर आप एक यूट्यूबर बनना चाहते हो या YouTube से पैसा कमाना चाहते हो तो भाई YouTube का जो फर्स्ट स्टेप होता है, ये स्टेप ये होता है कि YouTube पर सही तरीके से कैसे video upload करना है। जब तक आप ये नहीं सीखेंगे तब तक आपकी चैनल आप ग्रो नहीं कर पाएंगे और आप YouTube से पैसा भी नहीं कमा सकते हो। इसलिए भाई सबसे पहले तो मेरा जो पहचान है आप लोगों को मैं बताना चाहूँगा कि मैं आपकी तरह एक न्यू क्रिएटर्स नहीं हूँ, मेरा और एक चैनल है। इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन पर लिंक है, आप जाके चेकआउट कर सकते हैं। उस चैनल से मेरा अर्निंग हो रहा है। तो भाई मेरा ऊपर जो आपका जो डाउट है मैंने क्लियर कर दिया है। आप बात करते हैं कि YouTube पर video upload करने के जो ओरिजिनल तरीका है ये क्या है। देखिए, YouTube पर video upload करने के लिए दो तरीका होता है। एक YouTube ऐप से video upload किया जा सकता है और एक क्रोम ब्राउज़र से लोग video upload करते हैं। तो इसमें क्या बेनिफिट मिलता है ऐप से और क्रोम ब्राउज़र से, दोनों चीज़ आप लोगों को मैं कंपेयर करके दिखाने वाला हूं। और मेरा जो पुराना चैनल है, इस चैनल पर मैं एक वीडियो लाइव अपलोड करके दिखाने वाला हूं कि भाई आखिर कैसे video upload करना है। तो चलिए शुरू करते हैं। भाई वीडियो शुरू करने से पहले मेरा एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, वीडियो शुरू से एंड तक देखिए तभी जाके आप समझ पाएंगे कि आप YouTube पर सही तरीके से कैसे video upload कर सकते हो। तो अगर मेरे चैनल पर आप फर्स्ट टाइम विजिट किया है तो भाई मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। तो चलिए आप लोगों को मैं दिखाता हूँ स्क्रीन रिकॉर्ड के माध्यम से। तो सबसे पहले तो मैं स्क्रीन रिकॉर्ड जो है ऑन कर लेता हूँ। मैंने स्क्रीन रिकॉर्ड ऑन कर लिया है। उसके बाद सबसे पहले मैं आपको दिखाता हूँ YouTube ऐप ओपन करके। मैंने YouTube ऐप ओपन किया है। उसके बाद दोस्तों नीचे एक ऑप्शन देखिए प्लस आइकॉन, इस प्लस आइकॉन पर क्लिक करके लोग video upload करते हैं। जैसे कि यहाँ आप देख सकते हो, जैसे कि अपलोड ए वीडियो, इस ऑप्शन पर क्लिक करके लोग video upload करते हैं। लेकिन मैं आपसे पर्सनली रिकमेंड करना चाहता हूँ कि YouTube ऐप से आप video upload नहीं करना है भाई। इसमें क्या लॉस होता है, क्या फ़ायदा होता है। देखिए, अगर आप चाहते हो कि आपकी वीडियो जो है जल्द से जल्द अपलोड होना है तो भाई अगर आप YouTube ऐप से video upload करोगे तो आपकी वीडियो जो है मतलब जल्द से जल्द अपलोड नहीं होता है। एक तो ये चीज़ है। दूसरा चीज़ ये होता है कि YouTube ऐप से video upload जब आप करोगी तो सारे सेटिंग्स देखने को नहीं मिलता है। इसलिए भाई मैं आपसे ये मतलब रिकमेंड करना चाहता हूँ कि अगर आप video upload करना है तो क्रोम ब्राउज़र से video upload कीजिए। तो मैं आपको लाइव दिखाने वाला हूं कि कैसे क्रोम ब्राउज़र से video upload करना है। इसके लिए भाई सबसे पहले क्रोम ब्राउज़र ओपन करना है। इसके बाद दोस्तों आपको क्या करना है कि सर्च बार में टाइप करना है S T U D I O studio dot YouTube dot com. इतना ही दोस्तों टाइप करके सर्च कर देना है studio dot YouTube dot com, याद रखिए। इतने ही दोस्तों लिख के आपको सर्च करना है। जैसे ही दोस्तों आप सर्च करेंगे उसके बाद दोस्तों यहाँ देखिए चैनल की जो डैशबोर्ड है कुछ इस तरह ओपन होता है। यहाँ दोस्तों वही ईमेल आईडी से लॉगिन करना है जो ईमेल आईडी से आपने YouTube channel बना रखा है। अगर इसमें दूसरा ईमेल आईडी लॉगिन है तो यहाँ दोस्तों देखिए कॉर्नर पर देखिए YouTube की जो लोगो है इस पर क्लिक करके स्विच अकाउंट देखने को मिलता है। इस पर क्लिक करके जो भी ईमेल आईडी से आपने YouTube बनाया है वही ईमेल आईडी लॉगिन करना है।
तो मेरा ईमेल आईडी बिल्कुल सही लॉगिन है। उसके बाद दोस्तों यहाँ एक ऑप्शन है, मैं ज़रा जूम करता हूँ और यहाँ आप देख सकते हो। जैसे कि दोस्तों यहाँ एक ऑप्शन देखिए अपलोड के आइकन है, इस आइकन पर आपको सबसे पहले क्लिक करना है। चलिए मैं क्लिक करता हूँ। जैसे ही दोस्तों मैंने क्लिक किया है, यहाँ आप देख सकते हो कि कुछ इस तरह इंटरफेस आपके सामने डिस्प्ले हुआ है। दोस्तों यहाँ एक ऑप्शन देखिए सिलेक्ट फाइल, तो सिंपली सिलेक्ट फाइल पर क्लिक करना है। चलिए मैं क्लिक करता हूँ। जैसे दोस्तों मैंने क्लिक किया है, यहाँ देखिए फाइल मांग रहा है, तो किस फाइल पर वीडियो है वही से आपको चूज करना है। तो मैंने फाइल पर क्लिक किया है। उसके बाद दोस्तों यहाँ आप देख सकते हो कि मेरा जो वीडियो है सामने आ चुका है, तो मैंने वही वीडियो सिलेक्ट कर लेता हूँ। तो यहाँ आप देख सकते हो, तो मैंने ये वीडियो सिलेक्ट कर लिया है। जैसे ही दोस्तों मैंने सिलेक्ट किया है, उसके बाद दोस्तों यहाँ एरो आइकन पर आप देख सकते हो कि किस तरह, तो दोस्तों यहाँ आप देख सकते हो कि वीडियो जो है अपलोड हो रहा है अभी। उसके बाद दोस्तों आपको क्या करना है कि सबसे पहले दोस्तों यहाँ टाइटल लिखना है, और टाइटल लिखने से पहले दोस्तों यहाँ आपको मतलब क्या करना है, एक थंबनेल upload करना है। थंबनेल upload करने के लिए दोस्तों यहाँ आप देख सकते हो, जैसे कि थंबनेल अपलोड, ये थंबनेल यहाँ आप देख सकते हो। तो इस पर क्लिक करके दोस्तों एक थंबनेल मतलब upload कर देना है। तो जो भी थंबनेल आपके पास मौजूद है दोस्तों वही थंबनेल upload करना है। तो चलिए मैं यहाँ थंबनेल जो है मैंने upload कर लेता हूँ। तो उसके चलिए मैं कोई भी एक वीडियो थंबनेल upload कर लेता हूँ। तो उसके बाद दोस्तों मैंने देखिए थंबनेल जो है कोई भी नहीं, बिल्कुल सही थंबनेल मैंने upload किया है। उसके बाद दोस्तों नीचे एक ऑप्शन आप देख सकते हो जैसे कि प्लेलिस्ट, तो सिंपली आपको प्लेलिस्ट पर क्लिक करना है। उसके बाद दोस्तों जिस प्लेलिस्ट पर आप वीडियो रखना चाहते हो वही आपको चूज़ करना है। इसके बाद नीचे देखिए डान है, तो सिंपली यहाँ डान पर क्लिक करना है। तो यहाँ देख सकते हो डान है, डान पर मैंने क्लिक किया है। तो दोस्तों ये जो है मतलब आ, मैंने प्लेलिस्ट और थंबनेल दोनों चीज़ यहाँ सेट कर लिया है। उसके बाद दोस्तों सबसे पहले आपको टाइटल लिखना है। तो यहाँ देखिए मैंने टाइटल पर क्लिक किया है। उसके बाद दोस्तों ये आपको मतलब डिलीट कर देना है पुराना जो है वीडियो के साथ जो आता है। उसके बाद दोस्तों टाइटल कैसे लिखना है, टाइटल लिखने के लिए दोस्तों एक बार होम बटन पर क्लिक करके निकल जाना है। उसके बाद दोस्तों आपको क्या करना है कि YouTube ओपन करना है। YouTube ओपन करने के बाद दोस्तों सर्च बार में सिंपली आपको टाइप करना है, जैसे कि मान लीजिए how to आप how to upload a video या मतलब video kaise upload kare. तो चलिए दोस्तों मैं यहाँ टाइप करता हूँ youtube video upload kaise kare, YouTube video YouTube video upload kaise kare. तो सबसे ऊपर देखिए YouTube video जैसे मैंने टाइप किया है, तो यहाँ देखिए YouTube video upload करने का sahi tarika इस लिंक पर क्लिक करना है। उसके बाद दोस्तों जैसे आप लिंक पर क्लिक करेंगे, उसके बाद दोस्तों यहाँ देखिए सर्च हो रहा है, तो दोस्तों इस टाइटल पर क्लिक करना है और यहीं से कॉपी कर लेना है। दोस्तों आपको लगता है कि ये मतलब तो पुराना तरीका है, लेकिन दोस्तों ऐसा नहीं कि जस्ट मैं थंबनेल पुराना तरीके से मैं दिखा रहा हूँ कि टाइटल कैसे लिखना है, और बाकी जो है दोस्तों बिल्कुल अलग से आप लोग लाइव देख सकते हो। तो इसी तरह दोस्तों आपको कॉपी करना है और उसके बाद टाइटल पर जाके पेस्ट करना है। तो यहाँ दोस्तों मैंने क्या टाइप किया है कि YouTube video upload करने की sahi tarika. उसके बाद दोस्तों ये, ये मैंने हिंदी वर्ड लिखा है।
उसके बाद दोस्तों आपको क्या करना है कि फिर से ये कॉपी पेस्ट करने के बाद दोस्तों फिर से YouTube पर आना है और उसके बाद इंग्लिश में टाइप करना है how to upload a YouTube video, मतलब इंग्लिश में सही तरीके से आप, आप टाइप कीजिए। उसके बाद दोनों टैग यहाँ फिल करना है। तो दोस्तों मेरे पास ये जो है बिल्कुल अवेलेबल है, तो मैंने क्या किया दोस्तों आपको मैं दिखाता हूँ। जैसे कि दोस्तों आप मेरा पास एक नोट एप्लीकेशन है, आप भी एक नोट एप्लीकेशन इस्तेमाल कीजिए। जैसे कि यहाँ आप देख सकते हो मैंने सब कुछ यहाँ रेडी कर रखा है। जैसे कि मैं नोट पर सबसे पहले video upload करने से पहले टाइटल, डिस्क्रिप्शन, टैग सारे कुछ मैंने रेडी कर लेता हूँ। तो यहाँ दोस्तों मेरा जो टाइटल है मैंने यहाँ लिख रखा है, तो मैंने क्या करता हूँ कि मैंने कॉपी कर लेता हूँ। यहाँ देखिए सिलेक्ट ऑल और उसके बाद कॉपी। कॉपी करने के बाद दोस्तों आप देखिए कि मैं जहाँ मतलब video upload किया है वहाँ मैं लेके चलता हूँ। यहाँ दोस्तों सिंपली मैं टाइटल पर क्लिक करता हूँ और कॉपी पेस्ट करता हूँ। तो यहाँ देखिए मैंने पेस्ट कर दिया है। उसके बाद दोस्तों ये जो है क्या करना है आपको कि जो टाइटल आप लिखेंगे वही सेम टाइटल आपको डिस्क्रिप्शन पर पेस्ट करना है। चलिए मैं यहाँ पेस्ट कर लेता हूँ। तो दोस्तों मैंने यहाँ पेस्ट कर लिया है। उसके बाद दोस्तों काम इतना ही नहीं और भी सारा कुछ काम बाकी है अभी भी। उसके बाद दोस्तों नीचे की तरफ स्क्रॉल डाउन करना है। जैसे दोस्तों आप स्क्रॉल डाउन करेंगे यहाँ दोस्तों एक ऑप्शन आप देख सकते हो जैसे कि शो मोर, जैसे कि मैं ज़रा हाईलाइट करके दिखाता हूँ शो मोर, इस ऑप्शन पर क्लिक करना है। इस ऑप्शन पर जैसे दोस्तों आप क्लिक करेंगे उसके बाद दोस्तों जहाँ पर आपको टैग सेट करना है, टैग की लिस्ट यहाँ आप देख सकते हो। जैसे कि उसके बाद दोस्तों यहाँ देखिए टैग, मैं ज़रा हाईलाइट करके आप लोग को मैं दिखाता हूँ। ये जो टैग है तो ये तो मेरा मतलब चैनल पर ऑलरेडी सेटिंग है। तो इसके बाद दोस्तों चलिए मैं आपको दिखाता हूँ कि टैग मैंने कहाँ पर सेट कर रखा है। यहाँ आप देख सकते हो कि मैंने यहाँ टैग सेट कर रखा है। तो ये जो टैग है दोस्तों यह आपको कैसे मतलब यह यहाँ सेट करना है वो भी मैं दिखाने वाला हूँ। तो चलिए सबसे पहले मैं यहाँ से आ, मतलब कॉपी कर लेता हूँ और उसके बाद दोस्तों यहाँ देखिए टैग पर मैं पेस्ट कर लेता हूँ और मैं बताता हूँ कि ये टैग कहाँ से मिलता है या कैसे ये टैग मतलब यहाँ फिल करना है। तो दोस्तों यहाँ आप देख सकते हो ये जो टैग है मैंने फिल कर दिया है और इसके बाद दोस्तों यहाँ आप देख सकते हो कि टैग जो है थोड़ा सा ज़्यादा हो रहा है, तो मैं एक दो टैग यहाँ से कैंसिल कर लेता हूँ। तो यहाँ आप देख सकते हो। तो दोस्तों यहाँ आप देख सकते हो कि टैग में और भी एक कैंसिल कर लेता हूँ। और चलिए दोस्तों मैं यहाँ देखिए मैंने टैग जो है चलिए मैं फिर से कॉपी कर लेता हूँ। इसमें थोड़ा बहुत गलती हो चुका है शायद, इसलिए ये टैग जो है कॉपी नहीं हो रहा है। तो मैं सिलेक्ट ऑल पर क्लिक करता हूँ और इसके बाद दोस्तों मैं कॉपी कर लेता हूँ। कॉपी करने के बाद दोस्तों यहाँ आपको क्या करना है कि वहाँ जाके दोस्तों आ, ऐड टैग पर पेस्ट कर देना है। तो दोस्तों मैंने यहाँ पेस्ट कर लिया है और उसके बाद दोस्तों यहाँ देखिए रेड कलर की आ रहा है, तो टैग ज़्यादा हो चुका है, एक दो टैग यहाँ से डिलीट कर देना है। उसके बाद दोस्तों ये टैग कैसे मिलता है, मैं चलिए सबसे पहले मैं आपको दिखाता हूँ। टैग दोस्तों ये टैग फाइंड करने के लिए दोस्तों सबसे पहले आपको गूगल ओपन करना है। उसके बाद दोस्तों सर्च बार में टाइप करना है R A P I D rapid T A G S rapid tags दोस्तों आपको सर्च करना है। दोस्तों देखिए मैंने रैपिड टैग्स यहाँ सर्च किया है और उसके बाद दोस्तों यहाँ देखिए सबसे टॉप लेवल पर जो ऑप्शन आया है रैपिड टैग, इस ऑप्शन पर आपको क्लिक करना है। चलिए दोस्तों मैंने क्लिक कर लिया है। क्लिक करने के बाद दोस्तों यहाँ देखिए use use tools for free, इस ऑप्शन पर आपको क्लिक करना है। जैसे दोस्तों आप क्लिक करेंगे उसके बाद दोस्तों यहाँ देखिए सर्च हो रहा है। यहाँ देखिए दोस्तों enter your next YouTube tags, तो सिंपली आपको क्या करना है, इस बॉक्स पर क्लिक करना है। उसके बाद दोस्तों जो भी आप टैग, जिस टैग आपको आ, मतलब फाइंड करना है वही दोस्तों यही से चूज करना है। और चलिए मैं यहाँ आपको दिखाता हूँ कि सब्सक्राइबर्स कैसे बढ़ाए, एस यू बी देखिए मतलब कैसे बढ़ाए, तो मैंने यहाँ टाइप कर लिया है। उसके बाद दोस्तों मैंने सर्च किया है। उसके बाद दोस्तों ये देखिए इसके रिलेटेड काफ़ी टैग आ चुका है। तो नीचे देखिए कॉपी है, तो कॉपी पर क्लिक करना है और नोट पर पेस्ट कर देना है। पेस्ट करने के बाद दोस्तों आपको क्या करना है, जैसे कि चलिए मैं कॉपी कर लेता हूँ। उसके बाद दोस्तों चलिए नोट पर मैं फिर से ओपन करता हूँ और उसके बाद दोस्तों आपको क्या करना है कि दोस्तों नीचे ये प्लस आइकन पर क्लिक करके मैं और एक नया नोट ले लेता हूँ। तो यहाँ देखिए मैंने पेस्ट किया है। ये जो टैग मैंने पेस्ट किया है उसके अंदर जो भी कॉमा है आपको हटाना है, ये ध्यान देना है। तो मान लीजिए ये मैंने कंप्लीट कर लिया है। उसके बाद दोस्तों डिस्क्रिप्शन पर क्या लिखा आ, लिखना है आपको मैं दिखाता हूँ। इसके लिए दोस्तों मैंने क्रोम ब्राउजर ओपन करता हूँ और उसके बाद दोस्तों देखिए डिस्क्रिप्शन जो है डिस्क्रिप्शन पर आना है। यहाँ दोस्तों डिस्क्रिप्शन पर मेरा ऑलरेडी मतलब लिंक है, जैसे कि ट्विटर Facebook link है, Instagram link है। उसके बाद दोस्तों एंटर बटन पर क्लिक करके दोस्तों नीचे की तरह चले आना है और यहाँ दोस्तों कुछ जा, जगह जो है खाली करना है। उसके बाद दोस्तों यहाँ आपको टाइप करना है योर क्वेरीज, जिसके मैं यहाँ टाइप करता हूँ योर क्वेरीज, योर क्वेरीज आपको टाइप करना है। उसके बाद दोस्तों जो टैग आपने टैग पर डाला है वही टैग दोस्तों यहाँ आपको डालना है। तो चलिए मैं डाल देता हूँ। इसके लिए दोस्तों आपको नोट पर मैं चलता हूँ और जहाँ मेरा टैग रखा है दोस्तों यहीं से मैं टैग जो है सेट कर लेता हूँ। तो यहाँ दोस्तों आप देख सकते हो ये मेरा टैग है, मैंने पहले से आ, सिलेक्ट कर रखा है। तो यहाँ मैं कॉपी कर लेता हूँ। उसके बाद दोस्तों आपको क्या करना है कि फिर से वहाँ जाना है जहाँ video upload हो रहा है। इसके बाद दोस्तों यहीं से आपको क्या करना है, पेस्ट कर देना है। तो दोस्तों यहाँ आप देख सकते हो मैंने पेस्ट कर दिया है और यहाँ देखिए ऑलरेडी आ चुका है। उसके बाद दोस्तों नीचे यहाँ देखिए दो तीन हैशटैग डालना है, जैसे कि हैशटैग डाल देना है आपके चैनल के नाम से या जो बड़े क्रिएटर से आपके रिलेटेड video upload करता है उसी के नाम से दो तीन हैशटैग डालना है। उसके बाद दोस्तों आपको क्या करना है कि फाइनली दोस्तों आपको जाना है नीचे की तरफ स्क्रॉल डाउन करना है। वहाँ दोस्तों देखिए एक ऑप्शन आप देख सकते हो जैसे कि नेक्स्ट, तो सिंपली आपको नेक्स्ट पर क्लिक करना है।
तो दोस्तों यहाँ आप देख सकते हो कि ये video upload जो है कंप्लीट हो चुका है। इसके बाद दोस्तों यहाँ एक ऑप्शन देखिए, जैसे कि मैं आपको दिखाता हूँ कि दोस्तों ये जो मैंने हाईलाइट कर रखा है, तो यहाँ दोस्तों इस कॉर्नर पर एक नेक्स्ट ऑप्शन मिलता है। नेक्स्ट नेक्स्ट पर क्लिक करके दोस्तों डायरेक्ट आपको क्या करना है, पब्लिश कर देना है, उतना ही है दोस्तों। तो दोस्तों इसी तरह दोस्तों क्रोम ब्राउजर से video upload करना है। दोस्तों आप देख सकते हो कि आपको मैं यहाँ बता रहा हूँ और यहाँ जो मेरा जो वीडियो है अपलोड जो है कंप्लीट हो चुका है। तो भाई इसी तरह आपको video upload करना है। video upload करने के लिए दोस्तों आपको YouTube ऐप से video upload नहीं करना है। जो भी video upload करना है डायरेक्ट मतलब क्रोम ब्राउजर से video upload करना है, तो भी जाके भाई आपकी वीडियो पर आप व्यूज़ देख सकते हो। तो दोस्तों वीडियो कैसा लगा है जरूर आप इस वीडियो के कमेंट बॉक्स में जरूर कमेंट करके बताना है। और आज के लिए भाई इतना ही है वीडियो, मिलते हैं नेक्स्ट किसी अनदर वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत।